जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो? आशा कर रहे हैं आप मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। इसी स्वस्थता के साथ हम D pharma first year pharmaceutical chemistry का चैप्टर नंबर फर्स्ट का पहुँच चुके हैं हम जिस टॉपिक पर, उसका नाम है सिग्निफिकेंस फिगर। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इसके पहले हम एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन पढ़ा दिए हैं, pharmaceutical chemistry क्या होती है उसको बारे में पढ़ा दिए हैं और एरर भी पढ़ा दिया गया है, ठीक है। और ये आपका नेक्स्ट वीडियो है सिग्निफिकेंस फिगर के ऊपर, ठीक। ये जितना भी सिलेबस कवर किया जा रहा है अकॉर्डिंग टू पीसीआई, पीसीआई के अकॉर्डिंग हमें सारा चीज़ चलना पढ़ना है, सिलेबस के अकॉर्डिंग ही हमें चलना है, जिससे क्या कर सकते हैं हम इजीली उसी में हम लिख सकते हैं, ठीक। तो आज हम बात करने वाले हैं D pharma first year pharmaceutical chemistry में सिग्निफिकेंस नंबर, जो चैप्टर नंबर फर्स्ट का टॉपिक है, ठीक। चलिए इसी को देखते हैं, आपको ध्यान से आप देखिएगा आपका प्यारा सा वीडियो। सिग्निफिकेंस नंबर ये आप याद करिए, कभी पढ़े हैं कि नहीं। इलेवेंथ क्लास में आप फिजिक्स में देखे होंगे तो सिग्निफिकेंट नंबर था, था कि नहीं। केमिस्ट्री में भी सिग्निफिकेंट नंबर था, मतलब कोई वैल्यू को पॉइंट के रिस्पेक्ट में कितना इधर लिख सकते हैं, कितना इधर लिख सकते हैं, उसी को क्या बोला जाता है, सिग्निफिकेंस फिगर बोला जाता है। बस इतना आप याद रखिएगा, काम हो जाएगा। क्या लिखा है, significance figure is also known as significant digit. इसे हम क्या कर सकते हैं, सिग्निफिकेंट डिजिट लिखे या सिग्निफिकेंट फिगर लिखे, बात एक ही है, ठीक। क्या लिखा है, a number consider with respect to decimal यानी पॉइंट, मतलब पॉइंट के रिस्पेक्ट में, ये पॉइंट है, इसके रिस्पेक्ट में इधर कितना नंबर है, इसके बदल में कितना नंबर है, लेफ्ट और right are called significance figure. इसे शॉर्ट में हम एस एफ भी कहते हैं, ठीक, एस एफ भी कहते हैं। क्या बोलते हैं, एस एफ यानी सिग्निफिकेंट फिगर। कहीं एस एफ यदि लिखा रहे तो उसे हम सिग्निफिकेंट फिगर मान सकते हैं। जैसे यहाँ पर एक छोटा सा एग्जांपल बताते हैं, जैसे इसमें देखा जाए तो यानी कितना है 48.723, तो बताइए पॉइंट के रिस्पेक्ट में, रिस्पेक्ट में देखा जाए तो ये नंबर छोटा है और ये नंबर बड़ा है, क्योंकि ये पॉइंट के बाद में है तो ये छोटा नंबर है। मतलब कैसे हम इसे पूरे को देखेंगे, मतलब पांचों नंबर लेना है या केवल दो ही नंबर लेना है, इसी के रिस्पेक्ट में देखेंगे हम सिग्निफिकेंस फिगर कहते हैं। जैसे फोर यानी 48.723, तो इसमें देखा जाए one digit, two digit, three, four, five, मतलब कितना सिग्निफिकेंस फिगर हो गया, पाँच सिग्निफिकेंस फिगर हो गया, ठीक। पाँच सिग्निफिकेंस फिगर लिखिए या पाँच सिग्निफिकेंट डिजिट लिखिए तो कोई टेंशन है नहीं, ठीक। अब इसे कैसे लिखना है, इसको कैसे लिखना है, तो पहले हमें क्या पता होना चाहिए, रूल पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए, रूल पता होना चाहिए। अब तो रूल को ध्यान से आप देखिए, ठीक, रूल को आप ध्यान से देखिए क्या लिख रखा है, all non zero digit are significant, मतलब जितने भी नॉन डिजिट नंबर होते हैं, जीरो ना हो, क्या लिखा है, नॉन जीरो, जीरो ना हो, जितने भी नंबर रहे उसे को क्या बोला जाता है, सिग्निफिकेंस, सिग्निफिकेंट होते हैं, यानी सिग्निफिकेंट फिगर के अंतर्गत रखे जाते हैं। जैसे 482 मतलब 482, इसमें देखा जाए तो एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, तो कितना हो गया, थ्री सिग्निफिकेंट फिगर हो गया। कितना, थ्री सिग्निफिकेंट फिगर हो गया, क्योंकि ये सब नंबर, इसमें कोई भी जीरो डिजिट नहीं है। ठीक, अब देखिए नेक्स्ट पे आते हैं, क्या लिख रखा है, 6735, तो इसमें कितने नंबर है, 1 2 3 4, मतलब 4 डिजिट है, तो कितने हो गए, 4 सिग्निफिकेंस फिगर या सिग्निफिकेंट डिजिट हो चुके हैं। ठीक है, तो ये पहला कंडीशन था, मतलब रूल नंबर पहला, यदि नॉन डी जीरो डिजिट रहे तो उसे हम सिग्निफिकेंस के अंतर्गत रखेंगे, पहला हो गया। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं, क्या लिखा है, zero between, zero between non zero digit are significant number, मतलब दो नंबर है उसके बीच में यदि जीरो आता तभी वो सिग्निफिकेंट के अंतर्गत रखा जाता है। जैसे आठ हज़ार छः, दो हज़ार बाईस, प्रेजेंट टाइम में 2023 चल रहा है, तो ये कैसे लिखेंगे, देखिए, यानी दो हज़ार, यानी सॉरी आठ हज़ार छः, तो मतलब ये एक नंबर है, ये एक नंबर है, मतलब ये नंबर है बट क्या है, ये जीरो है, तो कितना नंबर हो जाएगा, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, तो चार सिग्निफिकेंस फिगर हुआ कि नहीं। ये चार जो सिग्निफिकेंस फिगर हुआ है यही तुम्हारा क्या है, सिग्निफिकेंट फिगर है। देखो दो नॉन जीरो के बीच में भी जीरो आ चुका, तब भी हम क्या माने, उसे सिग्निफिकेंट माने हैं, माने हैं कि नहीं माने। या दूसरा एग्जाम्पल, इसमें 2022, मतलब 2022 में देखा जाए तो ये क्या है, जीरो, एक नंबर जीरो है और ये सब यानी जो बगल में डिजिट है वो नॉन जीरो है, तो कितने जीरो हो गए, इसमें कितने डिजिट हो गए, एक डिजिट, दो, तीन, चार, चार सिग्निफिकेंस फिगर हो गए, बस खत्म। इसी को आपको दिखाते चलना है, ठीक है, यानी फोर सिग्निफिकेंट फिगर हो गए। ठीक, rule number second, rule number four, third पे आते हैं। रूल नंबर थर्ड क्या है, trailing zero to right of decimal point significant number होता है। मतलब क्या बोल दिए, अब ध्यान से, ट्रेलिंग जीरो मतलब कोई नंबर है उसके बगल वाला जो नंबर होता है वो भी सिग्निफिकेंट नंबर के अंतर्गत रखा जाता है। जैसे लिखा है यहाँ पर देखिए अस्सी हज़ार अस्सी सॉरी हाँ नवासी हज़ार नवासी हज़ार दो सौ, यानी नवासी हज़ार दो सौ, तो इसमें देखा जाए तो दो सौ है कि नहीं, हाँ जीरो है कि नहीं, तो ये ट्रेलिंग जीरो, इसी को क्या बोला जाता है, जो लास्ट में जीरो रहता है उसी को ट्रेलिंग जीरो बोला जाता है। कि देखिए कर दिया एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, ये पाँच नंबर है तो पाँच सिग्निफिकेंट फिगर हो गया। कितना, फाइव सिग्निफिकेंस फिगर हो गया, हो गया कि नहीं। इसी को आपको ट्रेलिंग जीरो भी क्या होता है, सिग्निफिकेंस के अंतर्गत आता है। ठीक, या हम दूसरा पॉइंट लेते हैं, देखिए क्या दिए, One eight nine five zero zero, ये बताओ कितना हो गया, एक लाख नवासी हज़ार पाँच सौ, एक लाख नवासी हज़ार पाँच सौ। इसमें देखा जाए तो टोटल टोटल कितने नंबर हैं, एक नंबर, दो नंबर, तीन, चार, पाँच, छः, छः नंबर हैं, तो सिक्स सिग्निफिकेंट फिगर होगा। कितने, छः सिग्निफिकेंट फिगर हो चुकी है। ठीक, तो यानी ट्रेलिंग जीरो, लास्ट में भी जीरो रहता है तो उसे भी कंसीडर किया जाता है, सिग्निफिकेंस के अंतर्गत किया जाता है। ठीक, या हम दूसरा आते हैं लीडिंग जीरो जिसे कहते हैं। लीडिंग जीरो क्या होता है, पॉइंट के बाद वाला जो तीन चार एक दो जीरो जीरो होता है वो भी क्या उसे लीडिंग जीरो बोलते हैं। ठीक, देखिए ये सब जो जीरो जीरो है तो इसी को क्या बोलते हैं, लीडिंग जीरो बोलते हैं। क्या लिखा है लिखिए, कोई नंबर से जो पहले रहता है उसी को क्या बोला जाता है, लीडिंग जीरो बोलते हैं। ठीक है, अभी इन्होंने क्या लिख रखा है, leading zero, zero are not significance of term, of term decimal before non zero number. मतलब नॉन जीरो के जो पहले वाले टर्म पे यानी जो जीरो रहता है उसी को लीडिंग जीरो कहते हैं, वो सिग्निफिकेंट के अंतर्गत कंसीडर नहीं किए जाते हैं। क्या होता है, सिग्निफिकेंस के अंतर्गत कंसीडर नहीं किए जाते हैं। जैसे एग्जांपल में क्या दे रखा है, जैसे zero point zero zero five यानी zero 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 five six, तो इसमें देखा जाए तो यहाँ पे कितने नंबर हो गए, एक नंबर, दो नंबर, तीन, चार, पाँच, छः। मतलब लीडिंग जीरो को हम सिग्निफिकेंट के अंतर्गत नहीं रखेंगे, केवल इन्हीं दो नंबर को रखेंगे तो हमारा कितना, ये दो नंबर हमारा टोटल और टोटल क्या सिग्निफिकेंट फिगर है। तो ये दो नंबर जो है सिग्निफिकेंट फिगर के अंतर्गत रखा जाता है। ठीक, तो ये सिग्निफिकेंट फिगर हो गया। ठीक, तो ये चार रूल है। अब उसी के अकॉर्डिंग नहीं पढ़ना है मेरे भाई, सुनिए ध्यान से, ठीक कि नहीं, हम जितना इंटर में पढ़े थे उतना पढ़ना, मतलब इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं करना। यदि आता तो आप लिखिए, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, कोई टेंशन नहीं है। और आपको लिख दिया गया है यदि तो आप उतना ही पढ़िए जितना फोर डिजिट है, कंफ्यूजिंग वाला नहीं करना। ठीक, अब यहाँ से एक एक्सपेरिमेंट बताइए, मतलब एक एग्जाम्पल है ये, एक एग्जाम्पल है, इसके जरिए सुनिए कौन चीज़ क्या होती है। पहले एक नंबर दे रखा zero point zero zero five zero eight three zero, ठीक, अब इसमें कौन ट्रेलिंग नंबर है, कौन नॉन जीरो है, कौन लीडिंग नंबर है, तो ये सब ध्यान से सुनिए। देखो क्या दिया, इन बिटवीन जीरो, देखो क्या दिया, किसी दो नंबर के बीच में जीरो जो रहता है, देखो दो नंबर उसके बीच में जीरो रहता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, ये हमारा सिग्निफिकेंस के अंतर्गत रखा जाता है। ठीक, ये कंसीडर हुआ। अब देखो नॉन जीरो डिजिट, ये नॉन जीरो, ये नॉन जीरो, ये नॉन जीरो, मतलब जो भी नंबर रहता है यानी जीरो ना हो, नॉन जीरो लिखा है ना, जीरो ना हो तो उसे क्या बोला जाता है, यानी नॉन जीरो डिजिट बोला जाता है। ट्रेलिंग जीरो क्या होता है, जो किसी भी नंबर के लास्ट में जीरो लगा होता है उसे हम क्या बोलते हैं, ट्रेलिंग जीरो बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ट्रेलिंग जीरो बोलते हैं। ठीक, अब लीडिंग जीरो क्या होता है, देखो कोई नॉन डिजिट जो नॉन जीरो डिजिट नंबर होता है उसके पहले जितने भी नंबर आते हैं उसी को क्या बोला जाता है, लीडिंग जीरो बोला जाता है। क्या बोला जाता है, लीडिंग जीरो बोला जाता है। ये टोटल और टोटल था सिग्निफिकेंट फिगर के बारे में। ठीक, हमने क्या पढ़ा, पहले सिग्निफिकेंट होता क्या है इसे हमने देखा, मतलब जो भी पॉइंट के रिस्पेक्ट मतलब डेसिमल के रिस्पेक्ट में लेफ्ट और राइट में कितने नंबर कंसीडर करना है या नहीं करना, उसके रिस्पेक्ट में यदि बात की जाए तो हम उसे बोलते हैं सिग्निफिकेंट नंबर। रूल हमने चार देखा है और रूल में क्या क्या सारी सारी चीज़ें देखी हैं, ये सारी चीज़ें देखी हैं। मतलब आपको एक रूल लिखना छोटा सा एग्जाम्पल, एक रूल लिखना छोटा सा एग्जाम्पल, ऐसे आपको क्या करना है, चार से पाँच रूल लिखना है, आप इजीली आप इसे समझ सकते हैं। ठीक, उतना ही पढ़िए जितना कन्फ्यूज़न न बने, अब ज़्यादा पढ़ेंगे तो कन्फ्यूजिंग होगा। ठीक, तो ये टोटल था सिग्निफिकेंस के फिगर के बारे में। ठीक, अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे मिलेंगे, केमिस्ट्री वाले ही पोर्शन पे या किसी अदर सब्जेक्ट पे मिलेंगे। आपका प्ले लिस्ट बना दिया जाएगा, उसमें सारा अपलोड करके प्ले लिस्ट चैप्टर वाइज हर एक को डाल दिया जाएगा। यदि आपको चैप्टर चाहिए, चैप्टर का पूरे चैप्टर का नोट चाहिए तो लिंक के डिस्क्रिप्शन में एक नंबर दिया रहेगा, उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ओनली व्हाट्सअप करिएगा। ठीक है, चलिए आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए बाय।